नमस्कार शात्रो शात्रो आज हम करेंगे कारक कारक के बारे में जानेंगे आज हम हिंदी का जो की हर कक्षा के लिए मत पूरण है तो वीडियो स्कीप बिल्कुल मत करना मैंने कारक की भगतियां और एक-एक कारक के बारे में इसको definition के सहायता से समझाने का प्रयास किया है तो कारक कारक क्या होते हैं कारक का शावदिक अर्थ है क्रिया को करने वाला क्रिया क्या होता है कि काम को करने वाला कोई भी जो काम को करता है उसको क्रिया को करने वाला अर्थात क्रिया को पूरी करने में किसी ना किसी भूमिका को निभाने वाला मीन कोई भी काम वो कर रहा है और उसको पूरा करने के लिए जो भूमी का निभाता है यानि अर्थ पूरन बनाने वाला मीन उसको अर्थ पूरन बनाने वाला मीन किसी योग्या बनाने वाला मीन संग्या या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया तथा वाक्या के अन्य शवदों के साथ सबंद का पता चलता ह उसे एकारक कहते हैं मीन जैसे पहले आपने पड़ा है संग्या सर्बनाम तो इन सभी को इस जिस रूप से क्रिया मीन इनके हिसाब से ही कोई काम होता है संग्या या सर्बनाम के हिसाब से ही कोई काम होता है उस रूप से क्रिया तथा बाक्य के अन्य शब्दों के साथ सबंद का पता चलता है जब सबन्द पता चल रहा है वाक्य का एक दूसरे के साथ वाक्य वे एक दूसरे के साथ तो उसे क्या कहते हैं शात्रों कारक कहते हैं क्या कहते हैं कारक के भेद होते हैं कारक के कितने भेद होते हैं कारक के आठ भेद होते हैं आईए कारक चिनों के वाक्यों के उधारन के वाद्यम से हम एक नजर डालते हैं जैसे करता करता ने करता मिन करने वाला काम को करने वाला यहां काम कौन कर रहा है मंजू मंजू ने क्या किया बर्गर खाया मंजू ने क्या किया बर्गर खाया सचिन ने शांदार दोरा शतक लगाया मीन सचिन सचिन ने क्या किया यहां पर शांदार डबल सेंच्री डबल सेंच्री बना डाली मीन दोरा शतक लगाया यह करता है करता मीन काम करने वाला यहां पर मंजू और सचिन जो हैं दोनों वाक्यों में काम करने वाले हैं और यहां पर का ने ने लगाकर कारकचिन का प्रयोग किया गया है कि किस ने किया वो काम किसके द्वारा हुआ यह काम तो मंजू और सचिन ने शांदार काम किया है मिन मंजू ने बर्गर खाया और सचिन ने शांदार दोरा डबल सेंच्री लगाया दोरा शतक लगाया अब कर्म की वारी आए कर्म को को विवक्ति चीन है यहाँ पर कर्म का क्या विवक्ति चीन है को यहाँ पर आपको देख लेना है कि को लगा है वहाँ पर कर्म कारक कहलाएगा सक्षम ने आयूश को पुस्तक दी मीन सक्षम ने आयूश को पुस्तक दी क्या दी पुस्तक दी किसको दी आयूश को क्या दिया पुस्तक दी सक्षम ने आयूश को पुस्तक दी अब यहां को कारक का बिवक्ती का प्रयोग हुआ है तो यहाँ पर कर्म करता के द्वारा कर्म किया गया मीन सक्षम करता है और कर्म जो है आयूश सक्षम ने क्या किया कि आयूश को पुस्तक दी राम ने क्या किया रावन को मारा राम ने क्या कर दिया रावन को मारा रावन को किसने मारा राम ने मारा तो यहाँ पर को भिभक्ति का चिन हुआ है मारने के लिए को रावन द्वारा मारा गया मीन राम द्वारा रावन मारा गया है ना करण करण के भिभक्ति चिन है से और के के द्वारा इन में से कोई भी एक आशवद आपको मिल जाएगा मा चाकू से फल काटती है मा किसे फल कारती है? चाकू से, से भीबक्तिचिन का प्रियोग हो तो करन कारक मा चाकू से फल कारती है चाकू means knife और फल means fruits उनको क्या करती है? कट करती है, ठीक है? तो किस के द्वारा कट हुआ? चाकू के द्वारा किस ने किया? मा ने, मा जो है संग्याशबद है और चाकू जो है वो कारक चाकू से मीन क्रिया करने वाला है उसके द्वारा जो क्रिया हुई प्ल काटने की तो यहाँ पर चाकू से करण कारक, आशा करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा हुगा संपर्दान कार कोल के लिए इसमें से कोई भी वक्ति चिन प्रयोग हुआ हुआ जिसमें संपर्दान करता ने आपको ऐसे याद कर लेने हैं करता ने कर्म को कर्ण से के द्वारा संपर्दान को के लिए अपादान से या में पर ऐसे आपको याद कर लेना रट लेने हैं आठ कार कोते हैं तो मैं आपके लिए चाए बना रही हूँ मैं आपके लिए क्या बना रही हूँ चाए बना रही हूँ यहाँ पर के लिए आपके लिए किसके लिए दूसरे आदमी के लिए मैं मीन संगया दूसरा आजमी कोन है आपके लिए आपके लिए मीन अन्य पुरुष चाए बना रही हूँ क्या कर रही हूँ चाए बना रही हूँ के लिए का प्रयोग हुआ है इसमें यहाँ पर आपके लिए का प्रयोग हुआ है वहाँ पर सम्परदान कारक फिर अपादान कारक यहां पर क्या है अपादान कारक के बारे में जान लेते हैं अब यह संपरदान था अब अपादान के बारे पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं अब पेड़ से एक बार पत्ता गिर गया ना इसमें कन्फ्यूज नहीं होना है करण और अपादान में कन्फ्यूज नहीं होना ह तो यहां अपादान से पत्ते गिर रहे हैं एक वार अगर पत्ता गिर जाता है तूटकर तो बापिस नहीं लगाया जा सकता नहीं जोड़ा जा सकता तो यहां अगर दिवार से कोई गिर जाता है तो बापिस उठकर दिवार पर नहीं जा सकता फिर से तो बहां पर गिरने का गिरने का मीन उससे अलगा अलगा पैरा हो रहा है अलगा मीन अलग हो रही है बस तो उससे अलग हो रही है तो अलग जब होता है कोई आदमी तो बहां पर अपादान कारक किसी चीज से किसी कोई च जीज अलग हो रही है तो वहां पर अपादान कारक कौन सा कारक अपादान कारक मैं अब कर्म करम को कि दूसरी बार रिपीट हो गया एक दो संपल है तो और रूच्छ को काट कर कि ज suburban को पहले समजा दिया मैने तो तैष्छार ने एक और example समझ लो यहां पर करम का तुशार ने आयूश को पुस्तक दी श्री क्रिशन ने कंस को मारा तो किस ने मारा कंस को मारा किस ने मारा श्री क्रिशन ने मारा तो करम कारक यह ना तो संपरदान कारक पहले क्या किया हमने अपाधान कारक अपाधान में अलगाब पैदा हो गया सं परदान में कौन से भक्तिचीन है को के लिए मैं आपके लिए चाए बना रही हूं रिपीट हो रहा है अधिकरण कारक मशली पानी में रहती है अधिकरण मशली पानी में रहती है इसमें स्वंद काके की रारेरी ये हमाधव का घर है राजू के पिता लेख कहें तो मशली कहां रह रही है पानी में रह रही है तो में पर इसका में पानी में पानी के अंदर है तो यहां अधिकरण कारक कहलाएगा अब हम संबोधन के बारे में जान लेते हैं हे अरे ओ हे राम ये क्या हुआ है अरे जहां भी प्रयोग हो बहां पर क्या होता है संबोधन का संबोधन किया जाता है संबोधन करना को कारक कहते हैं तो राम ने राम यह क्या हुआ हाई राम क्या हुआ ऐसे बौलते है न सर्प्राइज तुम कब आए अरे तुम कब आए संबोधन हो रहा है अब इनको एक-एक कारक कारक चिन और परसरग के बारे में जान लेते हैं वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा फिर भी आपको knowledge बहुत हो जाएगी क्योंकि repeat हो रहा है repeat होने से आपको और ज्यादा समझ में आ जाएगा पहले शोटे रूप में समझाया अब कारक चिन परसर के रूप में समझाती हूँ एक एक करके करता कारक करता कारक शात्रो करता का आर्थ होता है करने वाला जैसे मैंने आपको उसमें सारा समझा दिया है अब मैं आपको ये पढ़ कर बता देती हूँ करता का आर्थ होता है करने वाला जैसे राजू ने स्वरन पदक जीत कर विद्यालिय का समान बढ़ाया उपर युक्त वाक्यों में समान बढ़ाने वाला कौन है राजू है अता वही करता वही है और इसका ग्यान करा रहा है ने परसरग कौन सा ग्यान प्रसरक जो है वह ग्यान करवा रहा है शवद के जिस रूप से क्रिया के करने माले का बोध हो उसे करता कारक कहते हैं यह मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि शवद के जिस रूप से क्रिया के करने के मेरे काम के करने का बोध हो उसे करता कारक कहते हैं जैसे मा ने खाना बनाया किसने बनाया? मा ने खाना बनाया अब करम कारक के बारे में जान लेते हैं करम कारक शवद के जिस रूप पर क्रिया का फल पड़े उसे करम कारक कहते हैं क्या कहते है? करम कारक कहते है करम का परसरग क्या होता है? कों होता है? जैसे डाकिया ने सक्षम को पत्तर दिया? किसको दिया? सक्षम को पत्तर दिया. अब कर्म की पहचान के लिए क्रिया के साथ क्या तथा किसको लगा कर प्रशन करने पर जैसे मैंने आपको समझाया उत्तर आता है वही कर्म को होता है क्या और किसको क्या दिया किसको दिया यह सब लगा कर देख लिना है आपको फिर आपको कारक की पहचान हो जाएगी कि कौन सा कारक करम कारक करन कारक अब आगया करन कारक करता जिस साधन या माध्यम से कार्य करता है कोई हम कोई भी काम करने के लिए हम किसी बस्तू का प्रयोग करते है ना जैसे चाकू का प्रयोग किया फल काटने के लिए है ना उसी प करनकारक कहते हैं क्या कहते हैं करनकारक के परसर्ग से के द्वारा करनकारक के परसर्ग क्या है विवक्ति चीन क्या है से के द्वारा ओथा के साथ होते हैं जैसे राज्जु ने राष्ट पती के हाथों पुरुस्कार पाया अब राज्जु जो है राज्जु ने किसके हाथो से प्रुसकार पाया राष्ट पती के हाथों से मुझे जहाज से कुलकत्ता जाना है किस से जाना है कैसे जाना है कलकत्ता जहाज से जहाज में बैठ कर जाना है मुझे जहाज से कुलकत्ता जाना है रीना दादी जी के साथ रह रही है रीना किस के साथ रह रही है रीना दादी संपरदान कारक जहां करता किसके लिए कार्य करता है संपरदान कारक में क्या होता है कि जहां करता किसके लिए कार्य करता है या जिसे कुछ देता है उस भाब को बताने वाले शवद को संपरदान कारक कहते है उस भाब को बताने ओले शवको संपर्दान कारग कहते हैं, इस कारग के परसर्ग को के लिए हैं, इस कारग के जो परसर्ग है को के लिए ठीक है जैसे नेता ने गरीबों को कंबल बांटे अब किसने कंबल बांटे नेता ने बांटे किसको बांटे गरीबों को बांटे क्या बांटा कंबल तो नेता जी ने गरीबों को कंबल बांटे पिता जी ने राजू के लिए साइकल लाए पिता जी किया लाए राजू के लिए साइकल लाए और बेहने अपनी रक्षा हित्तू भाईयों को राखी बांदती है ये था और अब आगए हम अपादान कारक पर बिल्कुल भी स्किप मत करना एम सी क्यू भी डाले हुए है मैंने बहुत विकल्फी अप्रशन तो मैं दूसरा वीडियो बना दूंगी तो दोनों वीडियो आप जरूर देख लेना अपादान कारक संग्या सर्वनाम के जिस रूप से अलग होने दूरी बताने तूलना करने तथा सजाने आदी के भाव का पता चलता है उसे अपादान कारक कहते हैं अपादान कारक का परसर्ग से होता है अपादान कारक का परसर्ग क्या होता है से होता है अपादान कारक की पहचान के लिए क्रिया के साथ कहां से किस से लगा कर प्रशन किया जाता है क्रिया के साथ क्या लगा जाता है किस से या लगा कर प्रशन किया जाता है और फिर उसक उत्तर आता है बै अपादान कारक होता है क्या होता है अपादान कारक होता है जैसे गीता सीता से सुन्दर है इसमें तुन्ना की गई है कि गीता जो है सीता से सुन्दर है बाग शिकारी से डर गया कौन डर गया बाग किसे डर गया शिकारी से राज्यू दुकान से चीनी लाय रुकौन लाया राजू राजू क्या लाया चिनी लाया तो ये हाँ पर अपादान कारक किसके द्वारा चिनी लाई गई राजू के द्वारा सवन्द कारक संग्या के जिस रूप से दो संग्याओं या सर्वनामों के आपसी सवन्द का पता चलता है वैं सवन्द कारक कहलाता है सबंद कारक की पहचान के लिए या सर्वनाम के साथ किसका किसकी किसके किसने आदी शब्दों को लगा कर प्रशन करके उसके उत्तर प्रापत किये जाते हैं क्या क्या प्रयाप्रयों किया जाता है किसका किसकी किसके किसने आदी शब्दों को लगा कर प्रशन करके उसके उ करेशी ना नेने आधी होते हैं यह वस्ता मिन बैग किस्का है चीनु का है कल नेहा की शादी है अंशु दादी जी के लिए के साथ कहां गई सकूल गई अंशु दादी के साथ सकूल गई अधिकरन कारक संग्या के जिस रूप से अधिकरन कारक सात्मा कारक है अधिकरन कारक संग्या के जिस रूप से क्रिया के समय स्थान अवसर अधि का पता चलता है मीन क्रिया कि समय हो रही है और कहां हो रही है उसे के समय का पता चलता है उसे अधिकरन कारक कहते हैं अधिकरन कारक के परसरग में तथा पर होते हैं अधिकरन कारक की पहचान के लिए वाक्यों में क्रिया के साथ कहां लगाकर क्रिया के साथ क्या लगाना है कहां लगाकर प्रशन तथा उत्तर प्रापत करने के लि थैले में फल है इन सब से क्या पता चलता है अब अधिकरन पैज पर चिडिया बैठी पर Ven पर किया रख यहां क्या है प्ल तरो संबोधन कारक आठ्मा कारक है संबोधन जिन संग्या शव्दों का प्रियोग किसी को बुला पुकारने या संबोधित करने के लिए किया जाता है बेसंबोधन कारक कहलाते हैं संबोधन कारक में परसरग अरे हे वो आदी होते हैं जैसे अरे मोहन यहां आना हे बीरो मात्रभुमी की रक्षा करो तो यह थे हमारे 8 कारक तो इन में से कुछ MC क्यूं है वो नेक्स्ट वीडियो में